बिग बुल के तो सुमित के साथ ही शुरुवात करता हूँ, सुमित समझाएं किस तरह का मुल्यांक के निस सह में इन्वेस्मेंट्स का है बिग बुल के कौन से बड़े इन्वेस्मेंट्स हैं, हाल फिलाल किस तरह की अरकात हुई है पॉर्टफोलियो में शुक्राशीश देखे बिग बुल को सब जानते हैं उनकी इन्वेश्मेंट्स को भी कुछ छुपा जी सकता जैसी ख़वर आती है शेरों में अपने आपी रियक्शन देखने को मिलता है लेकिन अलग-अलग माध्यम से वो इन्वेश्ट करते हैं अनिकि अपने नाम से अपन होल्डिंग बढ़ाते घटाते रहते हैं लेकिन अब इनकी जो मुल्यांकन किया जाए तो करीब करीब 15-16,000 क्रोड रुपे के आसपस की वैल्यू बैठती है उनके खुद के नाम से पोजीशन है उसी की वैल्यू करीब 11,000 क्रोड रुपे के आसपस है और बाकी उनकी जो कुछ शेर ऐसे हैं जिनमें जोरदार रिटर्न रहा है 100% से जाधा का कुछ शेर टूटे भी हैं कुछ अभी एक रेंज में काम काच कर रहे हैं लेकिन इनका पूर्टफोलियो लोर लेवल से या फिर इस साल में वाई टीडी में करीब करीब 1% का एक जंप दिखा चुका है साल भर में पिछले साल के ग्यारा पर्शन टूटा और इस साल अब तक एक पर्शन का एक जंप आया मेजरली कंजूमर डिस्क्रीशनरी और अग्रिकल्चर के पूर्फोलियों का में हिस्सा है जैसे टाइटन हुआ या फार्मासिटिकल लूपिन जैसी कंपनी और बिंदो इसी पूजिशन बढ़ाई है उसमें एक रैलिस इंडिया है टाइटन है जुबिलेंट लाइफ है जिसके अंदर बोजिशन बढ़ाई है वी आईपी इंडस्ट्री जो कि रीसेनली काफी करेक्ट हुआ है इनकम प्रीशन की सितारी थोड़ी बढ़ते वह दिखाई पड़ हैं वो अलग कहानी लेकिन तो आज करना क्या है सुमित ने आपको पोर्टफोलियो का एक जिस दिया पर आप उस पोर्टफोलियो में तीस स्टॉक्स उन सब का डिसकेशन करना लॉजिक भी नहीं था तो बिग बुल की जो बड़ी बैट्स हैं या ऐसे जो स्टॉक्स जो हा आपके लिए भी कहीं मौके हैं क्या निवेश करने के शुरुआत कर रहा हूं करांग सर आपके साथ और क्विकली क्यों कि मैं चाता हूं जितने जा सब पोर्टफोलियो के स्टॉक्स कवर हो जाए इसलिए मैं बीच की बातचीत को खत्म करके सीरी स्टॉक्स पर उतर रहा ह आज भी बिग बुल साड़े 5% का स्टेक ओन करते हैं इस कंपनी का मुल्यांकन है 88,000 क्रोड रोपे के आसपास का यानि कि बिग बुल का स्टेक है जब मैं बिग बुल का स्टेक कह रहा हूं जैसे समितने का एक तो अपने नाम से इंवेस्ट करते हैं दूसरा अपनी पतनी रेखा जुझन वाला के नाम से इंवेस्ट करते हैं या फिर अपने इंटरप्राइज रारे इंटरप्राइज या उसे रेर इंटरप्राइज कहते हैं उससे इंवेस्ट करते हैं तो वैं सब को इंक्लूट कर रहा हूं जहां जा बिग बिग बुल का एक्सपोजर है तो आ तब से अपके बीच में 25 परसेंट इस इन्वेस्मेंट की वैल्यू नीचे गई है पर टाइटन कम्पनी गौरांग क्या करना चाहिए इन लिवल्स के आसपाँ जहां पर यह स्टॉक खड़ा है बिग बुल का इंवेस्मेंट अपनी कहां नहीं किस साल कब लिया था कितने साल कर रहे हैं एक फ्रेश इंवेस्टर के तौर मुझे समझाईएगा क्या टाइटन कम्पनी इस समय इंवेस्मेंट के रडा पर रखूं खरीद के चलूं क्या सब्सक्राना निवेश इनका इसी कंपनी में और कई सालों से ये निवेश बरकरार है हमारी भी खरीदारी की कवायत इस कंपनी हिप्यर है और उसकी वज़ा एक नहीं दो तीन है पहले तो जेंजन जोईलिरी का कारोबार और सोने के दाम जैसे सुनने में आ रहा है कि सत्रा सो बचास अट्रा सो डॉलर से करीबन दोजार दोजार दोसो डॉलर तक जाने की संभाव ना है तो एक गणित लगा करके आप अंदादा लगा सकते हैं कि रुपे में सोने का दाम क्या होगा उसके साथ-साथ पिछले कई तिमायों से हम ये देख रहे हैं कि रिस्ट और एक्सेसरी का जो कारोबार है वहां से भी सुदार होते हुए दिखता है तो कुल मिला करके आप हमें पुछे तो मेरे गाल से जो करेक्शन हम देख रहे हैं वह लंबी अमदी के लिए दिवेश करने का बढ़िया मौका है ताइटन लिए पहले ही स्टॉक जिसकी चर्च लेते हैं तो घर जाते ही पता चलता है कि सोने के डाम बढ़ने वाले हैं जो खरीदने है अभी खरीद लो तो जब अरस्ती का प्रेशर बनाते हैं को रांग सारीक्टम से शो के स्टार्ट में ही पर टाइटन कमनी इस समय अट्राक्टिव खड़ी हुए इसमें कोई शक नह मूव अपने अल्टाइम हाइस पर जाके स्टॉक खड़ा हुआ है इसी रहे इसको भी मैंने सिलेक्ट करा है क्या सिलेक्ट करने की यह वजह थी कि टाइटन के बाद दूसरा सबसे तरह इंवेस्मेंट भी दरसल एसकोर्स में ही है बिग बूल का इस समय करेंट मार्केट व समय वैलुएशन हो जाता है 955 करोड रूपे का अल्मोस 1000 करोड रूपे राकी जुनवाला के यहां पर बन रहे हैं और यह स्टॉक जैसे मैंने का घजब का परफॉर्मेंस है यह तिल डेट यानि कि इस साल की शुरुआत से अब तक 65% और राकी जी के पिछले बश्ट से अ हम और आपको फ्रेश इंवेस्ट्मेंट इसकॉर्ट में करने चाहिए या इसकॉर्ट को रिड़ा पर रखें इवेंचुली अच्छा मौका मिले तो एंट्री करनी चाहिए क्या उस लाइक है यह स्टॉक या नहीं सेटी सर क्या कॉल होगा आपको एसकॉर्ट को लेकर सबसे पहले तो भारत के सबसे सफलतम इंवेस्टर और भारत के वरंगोफे कहे जाने वाले राकेश जुनियनवाला जी का कल जनम दीन है तो उनको जनम दीन की हर्दिक सुपकाम नाए अब बाकी जहां तक एसकॉर्ट का सवाल है बहुत ही शांदार कंपनी है और हमने देखा पिछले एक मैने में भी बहुत ही शांदार रनाप इस स्टॉक ने दिया अपने लाइफ हाई या 52 वीक हाई के आसपास यह स्टॉक चलता है और कल जो मतली सेल्स नमर्स भी इस कंप पड़ा नहीं है तो बहुत ही अच्छा स्टॉक है मुझे लगता है बढ़ चुकी एक रैली अरडी बन चुकी है तो होड़ करना चाहिए करेंट लेवल्स पे फ्रेश खरीदारी के लिए और कुछ डिक्लाइंस का इंतजार करना चाहिए जब भी बजार में सेंटिमेंस कर होते हैं स्टॉक डिक्लाइन करता है तो मुझे लगता है वह एक अच्छा मौका होगा इस स्टॉक में एंट्री पाने के लिए कहां पर मैं खरीदना शुरू करूं इस स्टॉक को मुझे लगता है अगर साड़े 900 के आसपा से स्टॉक वापीस आता है कोई करन से तो यहां से और अच्छे दमखाम इवेंचुली इस स्टॉक दिखाएगा क्रिसिल अगला स्टॉक है जैसे टाइटन के लिए गौरांग सर कह रहे थे जाना जाता है कि राकेश सर ने कब इन्वेस्मेंट करा तो और कितनी वैल्यू क्रेट करी क्रिसिल में भी बहुत एग्रेसिव रहे हैं राकेश सर और क्रिसिल की डिटेल्स आप लोगों की स्क्र 70 क्रोड रुपे का और यह स्टॉक का रेटिंग एजनसी ऑफ लेट ठंडी रहे हैं क्रिसिल तो फिर भी बेटर परफॉर्म करके दिया है बाकी दोनों लिस्टेट डेटिंग एजनसी तो बहुत तगड़ा अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिला है यह बीच का पीरेड है स्लोडाउं का पीरिड है शायद इसलिए भी इस तरह का ठंडा परफॉर्मेंस है लेकिन इयर तिल डेट दबाव जरूर होगा पिछली बर्टरे से बेकोल यहां पर एट लीस परसंट तो कमाई रहे हैं किसी भी लियाद से हैंसम रिटर्न कहा जाने चाहिए लेकिन गोरां जो निवेशक हैं वो भरोसा करके निवेश करते हैं कोई भी IPO में या फिर किसी भी डेट इंस्ट्रुमेंट में और हकिकत यह वास्तरिकता यह है कि इनका पूरा कारोबार जो है रेटिंग एजनसी का यह IPO और सेकेंडरी मार्केट में जो पेपर आते हैं उस पर निलबड ह होता है क्योंकि यह रेट करते हैं उन सब पेपर को और उनके रेटिक पर डेफिनेटली देखते हुए निवेशक यहां पर निवेश करते हैं थोड़ा महल सुस्त है यह इसमें कोई दोराय नहीं है क्योंकि पिछले कुछ महीनों में IPO ने दस्तक नहीं दिये शेर बादार क करता हूं जैसे जैसे यह जो अर्थ होस्ता है वो लॉक्डाउन से ओकन अप हो रही है अनलॉक हो रही है तो दिरे दिरे करके यहां पर भी आपको कुछ कंपनी आरकत में आते हुए देखी जिससे इन कंपनियों का काम का दिरे दिरे करके बढ़ने लगेगा और लंबी करते चलें क्रिसल का काउंटर जो अपने पियर से कहीं बेतर पोडिशन आपको वैसे भी स्टॉक नजर आएगा वह भाव भी दिखा रहा है बजार का भरोसा इस रेटिंग एजिस के साथ खास तौर पे खड़ा हुआ है और बिल्कुल सही स्लोडाउन दिक्कत वाला माहौ था इस ऐसे समय में निबलिंग करते चलें अच्छी फंडमेंटल अच्छे आउटलुक वाली कंपनी के साथ लियूपिन अगला स्टॉक और मैं जो नाम ले रहा हूँ आप लोग जैसी में नाम ले रहा हूँ आप लिए कर रहा होंगे क्योंकि कई बार इस चैनल पर बाच से लोगा के अनलेस्स काल में जाहिए हो लिईॅपिन की ये अनलेस्स काल में है आजकल काल में बहुत अक्टीब रहे हैं राकेश था लंकि चलेूपिन के स्टेक आपकी स्करींज पर 5 पर से लिएफ परसेंट का सिएक लि Quinn ,?", वह कमपनी हो जिसका 40,000 मारकेट की मारकेट स्ट्रीट की सबसे पसंदीदा बैट बन गई ऐसे में गौरांग सर क्या लूपन वह पसंदीदा बैट होगी मेरी क्या इन लेवल्स पर खरदारी करनी चाहिए पहले खरेदारी की गवायत थी लेकिन जिस तरीके से नतीजों निराश किया उसके पश्चात अपने बिटवाली की राई दी है तो अगर आपका निवेश है तो आप बनाए रखे क्योंकि सुधार दीख रहा है और अगर निवेश नहीं और फार्मा सेक्टर में आप निवेश का ध्यान बना रहा है तो टॉर्इन फार्मा जादा प्रिफ़रेबिल हैं इंट्रिस्टिंग तो ल्यूपन रीसेंट रिजल्ट के डिसपॉइंट्मेंट के बाद है तो होल्ड करें फ्रेश फार्मसीटिकल इंडस्ट्री में सेक्टर में एक पिक चाहिए तो ल्यूपन से बहतर होगा कि टॉर्इन फार्मा उस स्टॉक में आप लोग बैट कर सकते हैं जुबिलेंट लाइफ साइंसे एक और स्टॉक जहां पे राकेश जी की बड़ी तकड़ी होल्डिंग है स्क्रीन पर लेकर आएगा डिटेल्स विकासर ये आपके लिए 4.4 परसेंट की करेंट होल्डिंग यानि कि अल्मोस्स 70 लाग शेर्स हैं राकेश दर के पास 10,750 क्रोड रूपे की जुबिलेंट लाइफ साइंसे की करेंट मार्केट कैप इनके स्टेक का मुल्यांकर आता है 475 क्रोड रूपे में और ये स्टॉक न अच्छा परफॉर्मेंस करा है इयर टिल डेट 25% के आसपास का उचाल पिछले एक साल में 35-36% की उचाल तेजी दिखा चुका है सेटी सार कैसी लगती है जुबिलेंट लाइफ साइंसेज ये सावाल जो पूछ रहा हूँ सारे फ्रेश इंवेस्मेंट के लिए आज से इन लेवल्स पर बाइख करूं क्या बिल्कुल आचिस देखें बहुत ही शांदार कंपनी है हाली में हालांकि कुछ खबरों की वज़े से जो इनके चाहिदा से कोई स्टाफ को भी डो गया तो उसके करने प्लांट बन थे तब एक अच्छा मौका आया था स्टॉक में खरदारी करने का स्टॉक में कुछ गिरावट आई थी बट वहां से हमने एक शांदार रिकावरी देखिया है स्टॉक अपने यहली हैस के आसपा स्टेट करता है मुझे अच्छी कॉलिटी का स्टॉक मुझे लगता है हम आने वाले साल वर के अंदर साड़े आप सो भी देख सकते तो यह वह काउंटर है जो बाया और डिप्स की रणनीती रखें अच्छी फॉन्डमेंटल वाली कंपनी और सही है दिलाया सेटी सर ने जब यह पैंडमिक शुर कि इस जो रिपोर्ट हुए तो वो जूबलेंड लाइफ साइंसेज का था कि इनके इंप्लॉई को कॉविड हो गया उस ताम पे कॉविड को लेकर तो शार्प रियाक्शन स्ट्रीट में आता था आजकल तो कई सारी कंपनी अप्डेट देती हैं और शायद कवरेज के भी नहीं अप्डेट चले जाते हैं कि कोविड हुआ एंप्लॉईज को तो बड़ा शार्प रियाक्शन था वो मौके ते शायद अच्छे लेकिन अभी भी किसी भी गिरावाट किसी भी कमजोरी में एक्विलेट करके चलें इस कंपनी जूबलेंड लाइफ साइंसे को इस नो पर एक के बाद आपका स्वागत हैं हम बात कर रहे हैं बिग बुल यानि की राके जुन्जुन वाला बिग बुल की बिग बेट्स की वो स्टॉक जहां पर उनका सबसे तग्रा एक्स्पोशर है क्या उन स्टॉक्स में बिग बुल ने ऑफिसली उनके फंडरमेंटल्स चेक प्रिविजिट करूँगा अब तक जिन स्टॉक पर बात हुए और जो रिकमेंडेशन साइं लेकिन अगली करी में स्टॉक जो है वो है फेडरल बैंक और राके जुन्जुन्जुन वाला साब का फेडरल बैंक पर एके स्क्रीन पर उल्मोस्त तीन परसेंट से भ्रूप से पर ट्रेड करता था और अब पचास ओड लिवल्स के आज पास इसलिए वो ये टिल टेट रिटर्न और एक साल के रिटर्न आपकी स्क्रीन पर पिछले बुथले से इस बुथले के बीच में बिक बुल ने आधा पैसा गवा दिया है फिड्रल बैंक में कहना चाहिए लेकिन गड़ांग सर फिड्रल बैंक ऐसा लगता है थ्रौसर डिसपोइंट्बंट रहा है इसकी परफॉर्मेंस को लेकर लेकिन जहां खड़ा है इस समय क्या फ्रेश इंवेस्मेंट बनता है बिलकुल बनता है और उता चड़ा तो बजार के दो पहलो है आशी और अक्सर हैसा हो खरीदारी की कवायत और यह फेल्डल बैंक में दिक्कत इसलिए हुए थी क्योंकि एक तो दक्षेंड भारत स्टापेत एक बैंक है केरला में हेड़कॉर्टर जेंके और के बाड़ आई थी उसको लेकर के काफी खाम्याजा बुगरता पड़ा था इस बैंक को और उसके प उपर अभी स्टर लॉट के आए उसमें हमें ताजुब नहीं होगा ओके तो फेडरल बैंक खरदारी करने के मौकें जिल लेवल्स पर अभी आके खड़ा हुआ है अट्रैक्टिव जोन से अट्रैक्टिव लेवल्स है और लॉंग टर्म का नजरिया लंबी अब्दी का अप्लाइजेशन है इस कंपनी का तो बुग बुल का स्टेक जो है करीब 200 को रुपे के असपास का और MCX में भी अच्छा पैसा बनाया है पिछले बदरे से इस बदरे के बीच में 50% का मूव इस स्टॉक ने दिखा दिया है पर विकास सर क्या करना चाहिए MCX जहां इस समय खड़ा है स्टॉक पे कॉल क्या होगा इस बिल्कुल आशीज देखिए बहुत जी शांदार कंपनी है नियर मोनोपली है अपने फील्ड में आपके कुरूड है में अच्छे मार्जिन से नतीजे भी कोटर और अच्छे आते हैं मुझे लगता है इस स्टॉक में बिल्कुल अच्छा स्टॉक है और बहुत अच्छी खासी पिटाई हो गई है हाली में जो पॉलिटिकल डिवलोपेंट्स हुए थे उसकी वज़े से भी गिरावट आई है और मुझे लगता है करेंट डिवल्स पे इस स्टॉक को खरीदा जाना चाहिए और बाकी गिरावट पे और एड़ करें और यह स्टॉक मुझे लगता है विदिन दे इंफरेस पे इस एक अच्छी क्वालिटी की बैलन चीट है और य कोल्ड करें जिनके पास है फ्रेश इंवेश्मेंट फार्मा में करना है तो टॉरेंट फार्मा जादा बेहतर है जूबिलेंट लाइफ बायान डिप्स की रेंट रेंटी रखें फेडरल बैंक खरीद के चलें एमसे पे खरीदना चाहिए और एंसी सी जहां खड़ा है यहा और आप सबका इस कास पेश का शकुचा